हेलो नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। आज हम देखने वाले हैं bihar iti 2022, यानी कि जो है admit card में अगर आपको कोई गलती हो गया तो उसका जो है लास्ट डेट आपको आठ छः दो हज़ार बाईस दिया गया है। तो जल्दी से देख लीजिए आप अपना admit card download करके, जो कहीं तो बाय the way mistake तो नहीं है स्पेलिंग में, तो इस चीज़ का जो है ध्यान रखेंगे और जो है फटाफट डाउनलोड करके देख लीजिए अगर अभी तक नहीं किए हैं, क्योंकि फिर उसके बाद जो है एडमिशन लेते टाइम जो है आपको प्रॉब्लम क्रिएट होता है, इसलिए जो है स्पेलिंग का ध्यान रखें। और जैसा कि आप सभी को पता होगा जो आपका एग्ज़ाम जो है बारह तारीख को रविवार के दिन है, तो इसलिए जो है आप सभी जो है अभी से डाउनलोड करके देख लीजिए और अपने पास admit card रख लीजिएगा, जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं हो। और जो मेंशन किया गया था डेट आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो है दो छः दो हज़ार बाईस से जो है डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया था। और जो है admit card सुधारने का भी डेट जो है आपका लास्ट डेट जो है आठ छः दो हज़ार बाईस दिया गया है। तो आप सभी अपना admit card अगर अभी तक नहीं डाउनलोड किए तो करके देख लीजिए, जिससे कि आगे चल के प्रॉब्लम क्रिएट नहीं हो। और जो है आपका एग्ज़ाम संडे को है और आप सभी जो है टोटल क्वेश्चन बना के आइएगा, जिससे कि आपका रैंक अच्छा आ सके और ट्रेड अच्छा मिल सके। क्योंकि जो है आप सभी क्वेश्चन बना के आएंगे तो इसमें जो है नंबर शो नहीं किया जाता है, सिर्फ और सिर्फ रैंक शो किया जाता है। तो इस चीज़ का जो है आप सभी ध्यान रखेंगे। तो आप सभी जो है admit card download करके जो है देख लीजिए, कहीं पर बाय the way mistake नहीं है। और जो है आपका कौन सा सेटिंग में टाइमिंग रखा गया है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बारह छः दो हज़ार बाईस को जो है टाइमिंग दस बजे रखा गया है। तो आप अपना admit card में भी चेकआउट कर लीजिएगा। और देखिए यहाँ पर जो है एग्ज़ाम के टाइम जो है सिग्नेचर आपको यहाँ पर करना रहता है, तो इस चीज़ का जो है आप सभी जो है ध्यान रखेंगे, ठीक है। और आपका जो है एग्ज़ाम कितना देर होगा तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं, आसानी से आपको सारा चीज़ जो है कार्यक्रम दिया गया है। तो इसको जो है रीड करके समझ लीजिएगा आप सभी अपने admit card में। और जब रिजल्ट आ जाता है तो उसके बाद जो है ऑनलाइन काउंसलिंग का जो है डेट <coughs> डेट जो है निर्धारित किया जाता है। उसके बाद जो है चॉइस फिलिंग का प्रोसेस होता है, उसके बाद फिर जो है काउंसलिंग डेट निकलता है। और जो है फर्स्ट काउंसलिंग जो होता है आपके डिस्ट्रिक्ट में ही होता है, ऑनलाइन काउंसलिंग जो भी होता है आपका डिस्ट्रिक्ट में होता है। उसके बाद जब ऑफलाइन में जा जाता है तब जा कर के आपको जो है पटना आना पड़ता है। तो इसलिए जो है आप जितना अच्छा रैंक लाएंगे उस हिसाब से आपको अगर फर्स्ट काउंसलिंग में मिल जाता है ट्रेड तो आपके लिए बेटर होगा और जो है परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। बाद में चल के जो है आपको पटना आना होगा और उसके बाद काउंसलिंग होगा तो एडमिशन होगा या नहीं होगा वो जो है सीट पे निर्भर करता है। तो इस चीज़ का जो है आप सभी ध्यान रखेंगे। और जो है पच्चीस हज़ार जो है सीट रहता है एडमिशन लेने के लिए, लेकिन जो है यहाँ डेढ़ लाख से भी अधिक स्टूडेंट जो है भरते हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है और जो है प्रिपरेशन अच्छे से करना है और एग्ज़ाम सही तरीके से देना है। इस चीज़ का जो है आप सभी ध्यान रखेंगे।
और कोई जानकारी चाहते हैं तो आप हमें वीडियो कमेंट में, वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video.